हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? I hope आप अच्छे होंगे और घर पर अपनी पीरियोडिक टेस्ट टू की तैयारी कर रहे होंगे। तो आपकी टेस्ट में हेल्प के लिए आज मैं आपके लिए लाई हूँ Class-5हिंदी का PT-2 का Sample Paper. PT-2 का पेपर बच्चों आपके डेढ़ घंटे का होगा और ये होगा टोटल 40 मार्क्स का। तो इसके लिए आपकी प्रिपरेशन कैसी होनी चाहिए, आपको इसमें थोड़ी तो हेल्प मिलेगी ही। तो चलिए आज हम करते हैं यहाँ पर अपना PT-2 का एक Sample Paper Hindi का। सबसे पहला जो पार्ट होता है वो आपका यहाँ पर होगा पठन का। पठन आपका 5 मार्क्स का होता है और यहाँ पर आपको मिलेगा एक गद्यांश। गद्यांश मतलब आपकी कहानी का या आपके गद्य का एक छोटा सा पार्ट। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ आपके सामने एक गद्यांश है। तो चलिए रीड करना शुरू करते हैं हम गद्यांश को। सुबह का समय था, पहाड़ों के पीछे से सूरज झांक रहा था। लाइन को एक एक आप ध्यान से देखते जाइए। 10 वर्ष का बिशन घर से बाहर निकल आया। वह रोज इसी समय इसी रास्ते से कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर जाता है। कर्नल दत्ता की पत्नी पढ़ाई में उसकी मदद करती है। फार्म में लगे सेबों के बाग में कीटनाशक दवा का छिड़काव हो रहा था। बिशन पगडंडी से अभी सड़क तय कर ही रहा था कि उसे गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी। उसने इधर-उधर देखा, कोई भी दिखाई नहीं दिया। एकाएक बिशन को गोली चलने का कारण समझ में आ गया। जब फसल पक जाती है तब गेहूं के खेत में शिकारी तीतर मारने चले आते हैं। तो ये तो है हमारा पाठ का जो गद्यांश है वो, इसे हमने अच्छे से रीड कर लिया है। और अब रीड करने के बाद हम चलते हैं इसके प्रश्नों पर। प्रश्नों में हमारा जो पहला प्रश्न है, देखिए क्या है। पहाड़ों के पीछे से कौन झांक रहा था? तो आपने अभी गद्यांश में पढ़ा कि पहाड़ों के पीछे से सूरज झांक रहा था। पहली लाइन में ही आपका ये प्रश्न का उत्तर है कि पहाड़ों के पीछे से सूरज झांक रहा था। तो इसी को आप टिक कर देंगे यहाँ पर आंसर के रूप में, पहाड़ों के पीछे से सूरज झांक रहा था। यही आपका प्रश्न, पहले प्रश्न का उत्तर भी है। देखते हैं हमारा दूसरा प्रश्न। प्रश्न संख्या 2, कौन घर से बाहर निकला? घर से बाहर कौन निकला? देखिए हमारी पहली लाइन में ही इसका उत्तर भी है कि बिशन घर से बाहर निकल आया। तो हमसे ये तो नहीं पूछा कौन निकल आया, हमसे पूछा कौन निकला। तो हम उत्तर देंगे बिशन घर से बाहर निकला।
अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या तीन, बिशन कितने वर्ष का था? बिशन कितने वर्ष का था? देखिए आपको फर्स्ट लाइन में ही यहाँ पर मिल जाएगा कि यह बिशन की उम्र दी गई है दस वर्ष। तो बिशन कितने वर्ष का हो गया? दस वर्ष का। आप लिख सकते हैं कितने की जगह सिर्फ आपको दस वर्ष लगाना है और आपका उत्तर कंप्लीट। बिशन दस वर्ष का था। प्रश्न संख्या चार, बिशन रोज सुबह कहाँ जाता था? तो रोज सुबह बिशन कहाँ जाता था ये भी हमें यहीं पर दिया गया है कि वह रोज इसी समय इसी रास्ते से कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर जाता है। हमें इतना बड़ा आंसर नहीं चाहिए, हमें अपने आंसर को शॉर्ट करना है, स्वीट करना है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? बिशन रोज सुबह कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर जाता था। जितना आपसे पूछा गया है आप कोशिश करिए उतना ही उत्तर देने की। बिशन रोज सुबह कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर जाता था। कहाँ की जगह आपको सिर्फ कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर यही शब्द लगाना है। अगला आपका प्रश्न है वाक्य में प्रयोग करने से संबंधित। शब्द आपको दिया है शिकार। शिकार शब्द को आपको वाक्य में प्रयोग करना है। तो अगर आपके गद्यांश में शिकार से संबंधित कोई लाइन है तो आप वहां से लिख सकते हैं, नहीं तो आप स्वयं से भी यहाँ पर कोई भी वाक्य बना सकते हैं। जैसे कि शिकारियों ने तीतर का शिकार किया। दूसरा वाक्य इस तरह से बना सकते हैं, तीतर का शिकार करने के लिए शिकारियों ने गोली चलाई। इसके अलावा आप बना सकते हैं शिकारी शिकार करते हैं। छोटा सा वाक्य बनाइए जिससे कि आपको आराम से वाक्य बनाने में दिक्कत ना हो, कहीं मात्राओं की गलती ना हो। तो तीन वाक्य इस तरह से मैंने आपको बता दिए हैं। अगला है आपका यहाँ पर पांच अंकों का लेखन। पांच अंकों का ये लेखन आपका है जिसे कि आपको मिस नहीं करना है, अच्छे से आंसर देना है। इसमें पहला प्रश्न है, दादी स्वामी की बुआ को महामूर्ख क्यों कहती थी? तो आपने पढ़ा होगा स्वामी की दादी पाठ में कि स्वामी की जो बुआ थी उन्होंने दादा के मेडल को गलवाकर चूड़ियां बनवा ली थी। ऐसा दादी स्वामी को बताती हैं और इसीलिए दादी बुआ को महामूर्ख कहती थी। तो इसे हम शॉर्ट में लिख सकते हैं कि स्वामी की बुआ ने दादा के मेडल को गलवाकर चूड़ियां बनवा ली थी, इसलिए दादी बुआ को महामूर्ख कहती थी।
अगला प्रश्न हम देखते हैं, सिक्के कौन-कौन सी धातु के बनते हैं? ये हमारे पाठ से संबंधित प्रश्न है जो हमारे सिलेबस में है। तो सिक्के कौन-कौन सी धातु से बनते हैं, आपने जान ये पढ़ा भी होगा कि सिक्के जो हैं वो पीतल, तांबा, चांदी, सोने और लोहे के बनते हैं। आजकल मिश्र धातु के सिक्के बनते हैं, तो इसके अलावा आप यहाँ पर मिश्र धातु भी लिख सकते हैं। तो आपकी जो धातुएं हैं सिक्के बनाने की वो हो गई सोना, चांदी, पीतल, तांबा और मिश्र धातु। कांसे के भी सिक्के बना करते थे, कांस्य जिसे कहते हैं। अगला प्रश्न है, बाघ आने की बात कौन कह रहा था? या तो बच्चा या बाबा। तो बाघ आने के बाद बच्चों पूरी कविता में बाघ आया उस रात, इस कविता में बच्चा ही बाघ के आने की बात कहता है। यहाँ पर बाबा कहीं भी बाघ आने की बात नहीं कहते हैं। तो हमारा जो राइट आंसर है वो भी क्या हो गया, बच्चा। सामने आपको यहाँ फिलअप दिया है, आपको यहीं पर ही बच्चा उत्तर लिखना है। बढ़ते हैं अब हम व्याकरण की ओर। व्याकरण हमारा यहाँ दस अंकों का होता है। तो चल देखिए, पहला प्रश्न जो आपसे व्याकरण में पूछा गया है वो क्या है, संज्ञा शब्द को रेखांकित करिए। अंडरलाइन करना है संज्ञा शब्द को। तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कि संज्ञा क्या होती है। संज्ञा हम किसे कहते हैं? किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान के नाम को संज्ञा कहा जाता है। अब यहाँ ए पार्ट में मोहन आकर लखनऊ और मैं, यहाँ पर संज्ञा है एक तो नाम वाला शब्द हमें दिख रहा है मोहन, और दूसरा है स्थान लखनऊ जो कि एक शहर का नाम है। इसी के दूसरे पार्ट में देखिए, कल तुम शेर और पढ़ना, यहाँ पर एक ही संज्ञा शब्द है और वो है शेर, जो कि जातिवाचक संज्ञा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए। यहाँ पर शब्द दिया है प्रक्रिया। प्रक्रिया जिसे कि इंग्लिश में प्रोसेस भी कहते हैं, तो इसे आपको वाक्य में बदलना है। प्रक्रिया शब्द के बहुत सारे वाक्य आप बना सकते हैं, जैसे कि चयन प्रक्रिया बहुत कठिन थी, परीक्षा में पास होने के लिए हमें मेहनत की प्रक्रिया से गुजरना होता है। इसके अलावा भी आप कई सारे वाक्य खुद से भी बना सकते हैं। तो वाक्यों में शब्दों का हमें प्रयोग करना आना चाहिए, इसलिए छोटे-छोटे वाक्य खुद से बनाते रहने चाहिए। आपको कोई भी शब्द याद आता है उसका कोशिश करिए वाक्य में प्रयोग करें।
अगला शब्द है यहाँ पर क्वेश्चन आपका पर्यायवाची शब्द से संबंधित। आपसे पूछा है आग का पर्यायवाची, तो आग का पर्यायवाची होता है अनल, अग्नि और पावक। आपने पढ़े होंगे आग के पर्यायवाची अनल, अग्नि और पावक। यहाँ मैं आपको तीन पर्यायवाची बता रही हूँ। आपसे जनरली दो ही पर्यायवाची पूछे जाते हैं। प्रश्न संख्या चार हमारा कह रहा है किसी एक क्रिया का नाम लिखने को, किसी एक क्रिया का नाम। तो बच्चों आप क्या करते हैं, क्रिया किसे कहते हैं? काम वाले शब्दों को। और पहला काम बच्चों का होता है पढ़ना, तो पढ़ना क्या हो गया? क्रिया। इसी तरह से लिखना, उठना, बैठना, खेलना, ये सभी क्रिया हैं। तो इनमें से आप कोई भी लिख सकते हैं, सिर्फ आपसे एक क्रिया पूछी गई है। फिर है वचन बदलना। नदी को आपको वचन बदलना है। नदी यहाँ पर एक वचन है, आपको इसको बहुवचन बनाना है। और जब भी हम एक वचन से बहुवचन बनाते हैं और अगर हमारे अंतिम अक्षर में बड़ी ई की मात्रा हो तो इस बड़ी ई की मात्रा को हम छोटी ई में बदल देते हैं इस तरह से, और पीछे लगा देते हैं या, तो आपका ये बन गया बहुवचन नदियां। अगला है आपका विलोम शब्द। विलोम शब्द लिखना है, किसका लिखना है? पाताल का। पाताल का विलोम शब्द होता है आकाश। अगर आपसे आकाश शब्द दे दिया जाए तो आकाश का विलोम हो जाएगा पाताल। अब बात करते हैं सर्वनाम की। सर्वनाम शब्द पर गोला लगाना है। उसने कल मुझे बुलाया है, ये आपका वाक्य है। अब यहाँ पर आपको सर्वनाम बताना है। तो इस वाक्य में गौर से देखेंगे तो दो सर्वनाम हैं, एक तो है उसने और दूसरा है मुझे। ये दो सर्वनाम यहाँ पर वाक्य में है। मतलब कि ये जो एक नंबर का प्रश्न है ये टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, हाफ हाफ मार्क्स के। अगर आपने केवल एक सर्वनाम पर गोला लगाकर छोड़ दिया तो मतलब आपका हाफ ही मार्क्स आपको यहाँ पर मिलेगा। तो आपको वन मार्क्स चाहिए तो वाक्य को ध्यान से पढ़िए कि कहीं ऐसा तो नहीं है इसमें दो ऑप्शन हो, दो आंसर कहीं से टिक हो रहे हों। तो आपको यहाँ उसने और मुझे दो शब्द आपके ऐसे हैं जो कि सर्वनाम हैं। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की।
यहाँ आपको क्रिया विशेषण शब्द को रेखांकित करना है। क्रिया विशेषण शब्द बच्चों वे होते हैं जो कि क्रिया की विशेषता बताते हैं। क्रिया की विशेषता बता रहे हैं तो पहले हमें क्रिया पता होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर क्रिया शब्द क्या है? चला गया, ये क्रिया है। अब इसकी विशेषता कौन बता रहा है जो इससे पहले है कि वो किस तरह से गया? धीरे से गया। तो क्रिया विशेषण शब्द यहाँ पर कौन सा हो गया? धीरे से। ये है आपका क्रिया विशेषण शब्द जो कि क्रिया की विशेषता को बता रहा है। अब बात करते हैं विशेषण शब्द की। विशेषण शब्द को यहाँ पर आपको रेखांकित करना है। विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। हमारा वाक्य है, वह बगीचा बहुत खूबसूरत है। तो बगीचे की विशेषता बताने वाला शब्द क्या है? खूबसूरत। की बगीचा कैसा है? खूबसूरत है। तो यहाँ पर विशेषण शब्द क्या हो गया? खूबसूरत। आई होप आपको ये सारे प्रश्न अच्छे से समझ में आ रहे होंगे और आप खुद भी इन्हें करते जा रहे होंगे। अगला प्रश्न है हमारा मुहावरे से संबंधित। मुहावरा है नौ दो ग्यारह होना। नौ दो ग्यारह होने का अर्थ होता है भाग खड़े होना या डर करके भाग जाना अचानक से। सीधा वाक्य का जो अर्थ है वो भाग खड़े होना ही लिखा जाता है। वाक्य में हमें प्रयोग करना है तो आप यहाँ वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं और लिख सकते हैं, सेना को देखते ही दुश्मन सेना या भारतीय सेना को देखते ही दुश्मन की सेना नौ दो ग्यारह हो गई। इसके अलावा आप लिख सकते हैं, पुलिस को देखते ही चोर नौ दो ग्यारह हो गए। तो इस तरह से आप नौ दो ग्यारह पर वाक्य बना सकते हैं। अगला है हमारा यहाँ पर क्रियात्मक लेखन, क्रिएटिव राइटिंग। क्रिएटिव राइटिंग के लिए आपको टॉपिक दिए हैं स्वामी की दादी या फिर बाघ। बीच में लगा है अथवा। अथवा का अर्थ होता है या। या तो आपको स्वामी की दादी पर लिखना है या फिर बाघ पर लिखना है, एक पर ही लिखना है। तो स्वामी की दादी पाठ आपने पढ़ा है, बाघ कविता आपने पढ़ी है, आप आराम से इजीली इन पर पांच वाक्य तो लिख ही सकते हैं। स्वामी की दादी से अगर आप लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं कि स्वामी की दादी कैसी थी, उनके पास क्या था, स्वामी उन्हें किस तरह के किस्से सुना रहा था, उसके दोस्तों के बारे में जो बता रहा था, उस पर आप पांच वाक्य छोटे-छोटे बना सकते हैं। बाघ पर आप लिखना चाहते हैं तो बाघ आए उस रात में भी इसके बारे में बताया गया है और सिंपली आप बाघ पर भी पांच वाक्य लिख सकते हैं।
कि बाघ कैसा होता है, कहाँ रहता है और बाघ के बारे में, बाघ आया उस रात में क्या विशेषता बताई गई है कि वो झरने के पास रहता है, रात को आता है और वो एक खतरनाक जानवर होता है। तो इस तरह से आप पांच वाक्य लिख सकते हैं। यह आपका टोटल है टेन मार्क्स का, दस अंकों का है, मतलब हर एक लाइन आपकी दो नंबर की है। तो ध्यान से हर एक वाक्य को लिखिए बिना मात्राओं की गलती के। आगे है हमारा देखिए जानवरों को पहचानना। काली धारियों वाला, काली धारियों वाला कौन सा जानवर होता है? जेब्रा। बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं तो यहाँ पर आप लिख देंगे बॉक्सेस में, यहाँ पर जेब्रा लिख देंगे। अगला है आपका सूंड वाला। सूंड वाला जानवर क्या होता है? हाथी, आप सभी जानते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं अगले जानवर की, ऊन देने वाला। ऊन देने वाला जानवर कौन सा होता है? भेड़। तो यहाँ पर आप लिख देंगे भेड़। छोटी पूंछ वाला जानवर, छोटी पूंछ वाला जानवर, देखो यहाँ पर आपको तीन बॉक्स दिए हैं तो आपको तीन बॉक्स वाला ही जानवर चूज करना होगा। तो छोटी पूंछ वाला जानवर क्या होता है? गीदड़ भी छोटी पूंछ का जानवर होता है, तो आप वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं। वैसे तो और भी होते हैं जानवर, लेकिन वो दो अक्षर के मिलेंगे, यहाँ आपको तीन में लिखना है, लिखना है, इसलिए मैंने आपको गीदड़ उत्तर दिया है। अगला है यहाँ पर शहद बनाने वाला। शहद बनाने वाला कौन सा जानवर होता है? आप सभी जानते हैं कि शहद कौन बनाता है, शहद बनाती है मधुमक्खी। तो शहद बनाने वाला जानवर हो गया हमारे मधुमक्खी। अब है आपका वर्तनी से संबंधित, और वर्तनी से संबंधित आपका है पांच अंकों का। ध्यान से देखिए, आपको वर्तनी मतलब मात्राओं का ध्यान देते हुए यहाँ पर इसको सॉल्व करना है। पहला है आपको शुद्ध करके लिखना है। एक शब्द आपको दिया है, ये गलत है वर्तनी की दृष्टि से, तो इसको ध्यान से पढ़िए, समझिए और इसको शुद्ध करिए। तो ये शब्द है निरीक्षक। निरीक्षक को आप कैसे लिखेंगे देखिए, ये है आपका निरीक्षक। फिर है आपका खाली स्थान भरना है। खाली स्थान भरने में आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर आप क्या लिखें। ध्यान से सोचेंगे तो आप यहाँ पर शब्द बन जाएगा इमामबाड़ा, मतलब कि आपको यहाँ तो फिल करना है माँ और यहाँ फिल करना है ड़ा, तो शब्द आपका क्या बन जाएगा? इमामबाड़ा।
मैं यहाँ पर ट्राई करती हूँ लिखने का, इमाम बाड़ा। अगला है सही मात्रा लगानी है आपको। देखिए ये एक शब्द लिखा है पुस्तक, लेकिन मात्रा लगी है गलत, तो आपको सही मात्रा लगाकर इसे लिखना है। प के बड़े उ की नहीं बल्कि छोटे उ की मात्रा लगेगी तो आपका शब्द बन जाएगा पुस्तक। अगला प्रश्न है सही शब्द पर गोला बनाओ। अगर आपने ठीक से पढ़ा है, आपको मात्राओं का ठीक से ज्ञान है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सही शब्द है भोजन। केवल एक भोजन ही ऐसा शब्द है जिसमें सही मात्रा लगी है। बाकी खिलौना में मात्रा गलत है, सूर्य की जगह यहाँ सर्रे लिखा है, उचित भी यहाँ पर गलत लिखा है। सही शब्द बनाओ, यहाँ कुछ अक्षर दिए हैं, इन्हें आपको रीअरेंज करना है और सही शब्द बनाना है। तो इन अक्षरों से जो शब्द बनेगा वो होगा आपका आसमान। यह आपका वर्तनी के संबंधित प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं और आते हैं, अब हमारी बारी है सुलेख पर। सुलेख आपकी पांच अंकों की होती है। सुलेख मतलब सुंदर लेख। तो यहाँ आपको सिर्फ जो दिया गया है, जो लाइंस आपके सामने गिवन है, इन्हें अपनी अच्छी हैंडराइटिंग में नीचे स्पेस गिवन है यहाँ पर लिखना है। देखिए यहाँ क्या है, ये जो यहाँ लाइंस दी है ये ज़रूरी नहीं है आपकी बुक की हो, ये अनसीन पैसेज से हो सकती है, कोई स्टोरी का पार्ट हो सकती हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा है, दादी ने इसका समर्थन किया और हरिश्चंद्र की कहानी सुनाने की बात कही, जिसने वचन का पालन करने के लिए सिंहासन, पत्नी और बच्चों को खो दिया और अंत में उसे सब कुछ वापस मिल गया। उसने कहानी आधी सुनाई ही थी कि स्वामीनाथन खर्राटे लेने लगा। दादी भी रुक रुक कर बोलने लगी, फिर वह भी सो गई। तो यहाँ जो हमें सुलेख के लिए कुछ लाइंस दी गई है, ये स्वामी की दादी से दी गई है, जिसे आपको सुंदर राइटिंग में लिखना है और अपने PT 2 को बहुत ही अच्छे से करना है। आई होप बच्चों आपको आज का ये पेपर अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। ये एक Sample Paper है, तो आप इसकी तैयारी के साथ साथ अपनी तैयारी जारी रखिए। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे एक और Sample Paper के साथ। Till then bye.